कि निज भाषा उन्नति है सब उन्नति को मूल, बिन निज भाषा ज्ञान के मिटे नहीं कुशूल। कि जब तक आप अपनी मातृभाषा में अच्छे से जानकारी नहीं रखते हैं तब तक आप अपने को प्रूव नहीं कर सकते, आप अपने को बढ़ा नहीं सकते।
हमारे खुद के देश में भी हिंदी हर जगह नहीं बोली जाती है। अभी आप दक्षिण की तरफ चले जाइए या फिर पूर्वोत्तर चले जाइए, हिंदी नहीं समझेंगे लोग, तो वहाँ पर आपको अंग्रेज़ी का सहारा लेना पड़ता है। तो ठीक है, अंग्रेज़ी सीखें, लेकिन कम से कम जो हिंदी क्षेत्रीय स्कूल हैं, भले ही प्राइवेट हैं, उनको इस चीज़ के ऊपर ज़रूर गौर करना चाहिए कि वो हिंदी की अहमियत को कम ना करें।
हिंदी एक बहुत क्लिष्ट भाषा है, हर आदमी हिंदी को नहीं समझ सकता है। और जो हमारी इंग्लिश भाषा है तो भाषा का, सभी भाषाओं का अपना अपना महत्व है। और जो अंग्रेज़ी है, अंग्रेज़ी एक इंटरनेशनल language है, तो सब सभी जगह हिंदी तो नहीं चल सकती है, तो इसलिए इंग्लिश को माना गया है कि इंग्लिश में आप इंटरव्यू दे दीजिए। और आजकल जितने बच्चे इंग्लिश मीडियम इसलिए पढ़ रहे हैं कि वो बाहर भी जाएँगे तो वहाँ पर तो हिंदी नहीं चलेगी क्योंकि वो इंटरनेशनल language है, इसलिए इंग्लिश को भी। इंग्लिश एक ऐसी चीज़ गूंगों की भाषा मानते हैं हम उसको। और पिछली बार भी मैंने ये बताया था कि कुछ चीज़ें उसमें साइलेंट होती हैं, लेकिन हिंदी में ऐसा नहीं होता है कि जो हम बोलते हैं वही लिखते हैं। और जो हिंदी भाषी हैं वो हिंदी को बहुत अच्छा समझते हैं। इंग्लिश अपनी जगह है और हिंदी अपनी जगह है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी कहीं भी जाते हैं हिंदी में ही बोलते हैं। विवेकानंद जी जब अमेरिका में भी गए तो हिंदी में ही उन्होंने बोला, अपने प्रवचन दिया। योगी जी कोई भी है जिनको हिंदी अच्छे से आती वो हिंदी में ही बोलते हैं। वो बात अलग है, इंग्लिश में हम जब बोलते हैं कि उन लोगों को हिंदी नहीं आती है तो उनको समझाने के लिए हम इंग्लिश में बोलते हैं।
नमस्कार, आप देख रहे हैं N27 news और मैं हूं आपके साथ ए के वर्मा। आज 14 सितंबर को देश भर में हिंदी दिवस मनाया जा रहा है। हालांकि कई राज्य, कई क्षेत्र ऐसे भी हैं जहां पर लोग हिंदी बोलते हुए शर्माते हैं। इस समय लोगों के बीच आए जानने के लिए आखिरकार हिंदी दिवस पर वो किस तरीके से इस चीज़ को मानते हैं, क्या वाकई में लोग आज भी हिंदी बोलने से शर्माते हैं, चलिए आइए लोगों से जानते हैं। मैम, सबसे पहले आप अपना परिचय दीजिए।
मेरा नाम रश्मि राज है और मैं कन्या वैदिक इंटर कॉलेज में प्रवक्ता अंग्रेज़ी के पद पर कार्यरत हूँ।
जी मैम, आप तो अंग्रेजी के पद पर हो। जो विदेश से लोग आते हैं, भारत आते हैं, वो भी कोशिश करते हैं कि उनको हिंदी आती है, आए मतलब, लेकिन जो भारतीय है वही अपनी भाषा को प्राथमिकता नहीं देते हैं।
देखिए, जहाँ तक अब जितना मैंने जो मेरा जीवन गुजरा है उसके हिसाब से मैं जितना एनालाइज कर पाई हूँ, हिंदी की उपयोगिता और उसका महत्व दोनों ही बढ़ रहा है। एक समय था जब मैं स्कूल में थी तब ऐसा था कि हाँ, लोग अंग्रेज़ी को बहुत महत्व देते थे और हिंदी को बल्कि ऐसा लगता था कि शर्म कर रहे हैं बोलने में। लेकिन अब ऐसा कुछ नहीं है। मैं खुद अंग्रेज़ी प्रवक्ता हूँ और स्कूल में भी कहीं पे भी जब भी मुझे जहाँ भी मौका मिलता है मैं हिंदी में ही बात करती हूँ। और सबसे बड़ा जो उसका रीज़न है, कारण है, वो यही है कि जो हम अपनी भाषा में जितना हम एक दूसरे के साथ संप्रेषण कर पाएँगे, बातचीत कर पाएँगे, अपने भावनाओं को समझा पाएँगे, उनकी भावनाओं को समझ पाएँगे, वो अपनी ही भाषा में संभव है, वो किसी और भाषा में नहीं है। और जहाँ तक बाहर के लोगों की बात है तो उनके भी इस भाषा का प्रयोग करने का जो वजह है वो यही रहेगी कि वो भी यहाँ के लोगों के साथ बातचीत करके उनको समझना और अपने आप को समझाने की कोशिश करते हैं, तो इसलिए प्रयोग करते हैं। और अभी बहुत सारे ऐसे शब्द हैं जो ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी में भी हिंदी के ऐड हो गए हैं।
बिल्कुल।
तो ये एक ये एक बहुत अच्छा मैं कहूँगी पहल हो रही है और हिंदी इसका मतलब कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अपनी पहचान वास्तव में बना रही है।
पहले तो अगर भारत में हिंदी भाषा को और अधिक महत्व देना चाहिए तो मतलब क्या करना चाहिए लोगों को ताकि हिंदी भाषा और भाषाओं की तरह लुप्त की कगार पर ना पहुँच जाए?
करने के लिए तो देखिए सबसे पहला जैसे बच्चे के लिए जो सीखने का जगह होता है उसका घर होता है, फिर अब उसका स्कूल होता है। तो घर में ही अगर जो अभिभावक हैं वो ही अगर हिंदी को कमतर आंकेंगे और बच्चे से उम्मीद करेंगे कि वो अंग्रेज़ी में ही बात करे और हिंदी में ना बात करे, तो सबसे पहला तो गिरावट यहीं पे शुरू हो जाती है।
बिल्कुल।
फिर बात आती है विद्यालयों की, तो अब हम लोगों की जब से जब शिक्षा हुई थी तो हमारे पिताजी ने कभी ये नहीं कहा कि नहीं हिंदी नहीं सीखनी है। उच्चारण पे, वर्तनी पे, हर चीज़ पे उनका बहुत ज़ोर था और इंग्लिश और हिंदी दोनों में ही। तो मतलब उनका कहना ये था कि भाषा जो आप बात कर रहे हो उसमें आपको अशुद्धि नहीं होनी चाहिए।
बिल्कुल।
तो यही चीज़ अगर सभी पेरेंट्स अपने बच्चों को सिखाएँ तो बच्चा जब घर में ये उसको ये मनोबल उसका बढ़ेगा तो वो बाहर भी बहुत ही अच्छे से उस चीज़ को इनकॉर्पोरेट करेगा, अपने व्यवहार में उसको शामिल करेगा। तो मुझे नहीं लगता कि अगर घर से ये सही शिक्षा मिल रही है तो बाहर आके बच्चे को कोई भी शर्मिंदगी महसूस होगी।
अच्छा मैम, जैसे अगर कभी लोग इंग्लिश मीडियम में एडमिशन लेने के लिए जाते हैं तो वहाँ पर जिनकी काउंसलिंग होती है वो इंग्लिश language को ही देखकर की जाती है, उस पर क्या कहेंगे आप?
अब ये तो स्कूलों को सुधार करना चाहिए, ख़ास करके जो प्राइवेट स्कूल्स हैं। हम लोगों के जैसे माध्यमिक ये उत्तर प्रदेश शिक्षा उसके बोर्ड के हैं या यहाँ पे तो ऐसा कोई ज़ोर नहीं दिया जाता है अंग्रेज़ी पे, लेकिन जो प्राइवेट स्कूल्स हैं वहाँ पे अंग्रेज़ी पे ज़्यादा ज़ोर दिया जाता है। मतलब ज़ोर बेशक दें क्योंकि अंग्रेज़ी जैसे कि वह अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे मान्य है, फिर हमारे खुद के देश में भी हिंदी हर जगह नहीं बोली जाती है। अभी आप दक्षिण की तरफ चले जाइए या फिर पूर्वोत्तर चले जाइए, हिंदी नहीं समझेंगे लोग, तो वहाँ पर आपको अंग्रेज़ी का सहारा लेना पड़ता है। तो ठीक है, अंग्रेज़ी सीखें, लेकिन कम से कम जो हिंदी क्षेत्रीय स्कूल हैं, भले ही प्राइवेट हैं, उनको इस चीज़ के ऊपर ज़रूर गौर करना चाहिए कि वो हिंदी की अहमियत को कम ना करें।
बहुत बहुत धन्यवाद मैम। मैम सबसे पहले आप अपना परिचय दीजिए।
मैं अंजू सैनी मेरा नाम है और मैं नगर क्षेत्र में एआरपी हूँ, एकेडमिक रिसोर्स पर्सन।
और मेरे 93 विद्यालय हैं। 93 विद्यालय में हम चार ए आर पी हैं नगर क्षेत्र से, और चारों ने तेईस तेईस विद्यालय अपने बांट लिए हैं और दस दस विद्यालय हमारे निपुण बनाने हैं।
अच्छा मैम, आज मैम हिंदी दिवस मनाया जा रहा है। अक्सर बताया जाता है कि लोग हिंदी जो भाषा है उसको यूज़ करने में, इस्तेमाल करने में थोड़ा शर्मिंदगी महसूस करते हैं। इस पर आपको क्या लगता है?
आज मेरा सर सौभाग्य है कि आज हिंदी दिवस पर और मैं हिंदी की ए आर पी हूँ, तो हिंदी तो हमें बहुत प्रिय है और हिंदी के प्रचार प्रसार के लिए ही मैं निकली हूँ, क्योंकि कहा गया है, भारतेंदु हरिश्चंद्र ने बोला है कि निज भाषा उन्नति है सब उन्नति को मूल, बिन निज भाषा ज्ञान के मिटे नहीं कुशूल। कि जब तक आप अपनी मातृभाषा में अच्छे से जानकारी नहीं रखते हैं तब तक आप अपने को प्रूव नहीं कर सकते, आप अपने को बढ़ा नहीं सकते।
जी। अच्छा मैम, अक्सर देखा जाता है कि इंटरव्यूज़ हो जाएँ या बच्चे इंग्लिश मीडियम पढ़ते हैं तो उनको फ़र्स्ट प्रायोरिटी दी जाती है कि आपका इंटरव्यू अच्छे से क्रैक हो सकता है, आप मतलब प्रथम आ सकते हैं कई चीज़ों में, लेकिन हिंदी जो लोग पढ़ते हैं, जो बोलते हैं, लेकिन उनको थोड़ी सी नीची नज़रों से देखा जाता है।
ऐसा लोगों की सोच है, मैं आ, मानती हूँ हिंदी एक बहुत क्लिष्ट भाषा है, हर आदमी हिंदी को नहीं समझ सकता है। और जो हमारी इंग्लिश भाषा है तो भाषा का, सभी भाषाओं का अपना अपना महत्व है। और जो अंग्रेज़ी है, अंग्रेज़ी एक इंटरनेशनल language है, तो सब सभी जगह हिंदी तो नहीं चल सकती है, तो इसलिए इंग्लिश को माना गया है कि इंग्लिश में आप इंटरव्यू दे दीजिए। और आजकल जितने बच्चे इंग्लिश मीडियम इसलिए पढ़ रहे हैं कि वो बाहर भी जाएंगे तो वहाँ पर तो हिंदी नहीं चलेगी, क्योंकि वो इंटरनेशनल language है, इसलिए इंग्लिश को भी माना जाता है।
लेकिन जैसे विदेशों में तो मान लीजिए हम इंग्लिश यूज़ कर सकते हैं, लेकिन भारत में रहते हुए भी कई जगह पर लोग अपनी हिंदी भाषा को ही भूल जाते हैं।
भूलते जा रहे हैं। लेकिन मैं चाहूँगी सब बच्चों को संस्कारों में हिंदी होनी चाहिए। और इंग्लिश जो एक चीज़ है, मुझे ऐसा लगता है कि सही है, कहीं पर सब भाषाओं का सम्मान होना चाहिए, लेकिन हिंदी में हम जो बोलते हैं वही हम लिखते हैं, आपने देखा होगा। लेकिन इंग्लिश एक ऐसी चीज़ गूंगों की भाषा मानते हैं हम उसको।
बिल्कुल। बिल्कुल।
और पिछली बार भी मैंने ये बताया था कि कुछ चीज़ें उसमें साइलेंट होती हैं, लेकिन हिंदी में ऐसा नहीं होता है कि जो हम बोलते हैं वही लिखते हैं। और जो हिंदी भाषी हैं वो हिंदी को बहुत अच्छा समझते हैं। इंग्लिश अपनी जगह है और हिंदी अपनी जगह है।
मैम आप भी अपना परिचय दीजिए।
जी, मैं मंजू शर्मा, बस यहाँ स्कूल में ही एच एम हूँ।
अच्छा मैम, हिंदी दिवस मनाया जा रहा है, लेकिन आज भी लोग हिंदी को प्रयोग करने से डरते हैं, कहीं उनको निचला ना समझा जाए।
जी जी, नहीं ऐसा नहीं है, हिंदी एक मेन है, सब्जेक्ट है और उसमें हमें बढ़ावा देना चाहिए और हमें उसमें बच्चों को जागरूक करना चाहिए। हिंदी तो मेन है, अगर हम हिंदी नहीं पढ़ेंगे तो ये तो हमारी मातृभाषा है, इसलिए हम हिंदी, इंग्लिश भी अपनी जगह है, वो भी आने वाले समय में अभी भी उसकी नीड है, यही चाहूँगी कि हिंदी और इंग्लिश दोनों पे ही फोकस हो।
अच्छा, आज भी लोगों को लग रहा है कि जैसे कई और भाषाएँ भी हैं वो लुप्त हो चुकी है, तो हिंदी भी आप लोग जो ना कम करते जा रहे हैं बोलना।
नहीं, लुप्त नहीं होना चाहिए, ये तो हमारा मेन है। बिल्कुल, इस पर हमारा ज़्यादा ध्यान देना चाहिए, इसलिए हम सब देंगे।
तो अगर अंतर्राष्ट्रीय तौर पर हिंदी शब्दों को मतलब हिंदी को अगर लोग प्रयोग करें तो आपको कैसा लगेगा?
बहुत अच्छा लगेगा। हम चाहते भी हैं कि अपनी हिंदी भाषा को तो सब सर्वोपरि रखें हम।
अच्छा मैम, एक बात और, हिंदी हमारे भारत में ही बोली जाती है क्योंकि हमारे देश की भाषा तीसरे नंबर पर आती है, जहाँ अंग्रेजी पहले नंबर पर आती है। लेकिन जो और देश है वो अपनी भाषाओं को फर्स्ट प्रायोरिटी देते हैं, लेकिन भारत के ही नागरिक भारतीय भाषाओं को प्राथमिकता नहीं देते हैं।
नहीं देते, ये बात तो है।
तो इस पर आपको क्या लगता है?
ये सोच पर डिपेंड करता है और जिन्हें हिंदी अच्छे से आती है वो हमेशा हिंदी को ही महत्व देते हैं। हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी कहीं भी जाते हैं हिंदी में ही बोलते हैं।
हाँ वो भी हमेशा
विवेकानंद जी जब अमेरिका में भी गए तो हिंदी में ही उन्होंने बोला, अपने प्रवचन दिया।
योगी जी भी हिंदी में ही हाँ।
योगी जी कोई भी है जिनको हिंदी अच्छे से आती है वो हिंदी में ही बोलते हैं।
हाँ सारे अपने हिंदी पे ही वो हिंदी पे ही फोकस।
वो बात अलग है इंग्लिश में हम जब बोलते हैं कि उन लोगों को हिंदी नहीं आती है तो उनको समझाने के लिए हम इंग्लिश में बोलते हैं।
नहीं।
तो आपको क्या लगता है मैम कि जैसे जिस तरह से इंग्लिश में कुछ वर्ड साइलेंट होते हैं, लिखा कुछ होता है पढ़ा कुछ और जाता है, तो हिंदी और इंग्लिश दोनों में इतना बड़ा अंतर कैसे आ जाता है?
जी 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 जी। ये तो इंग्लिश बनाने वाले जान सकते हैं। हम तो यही कहेंगे कि जो भाषा हमारी उच्चारित है और जो हम लिखते हैं वही ज़्यादा अच्छी है। एक वैज्ञानिक भाषा है हमारी हिंदी।
अगर कोई व्यक्ति इंग्लिश और हिंदी दोनों भाषाओं को अगर शुरुआत से सीखना चाहे तो सबसे आसान कौन सी भाषा होगी सीखने के नज़रिए से?
हिंदी है।
हिंदी है वो।
ये ये डिपेंड करता है कि आपका माहौल क्या है, आप कहाँ रह रहे हैं। अगर आप कहीं फॉरेन कंट्री में हैं तो शायद हिंदी आपको टिपिकल, क्योंकि कोई भी भाषा सीखने के लिए हमें आसपास का माहौल ज़रूरी है, है ना।
हाँ तो वहाँ इंग्लिश। मातृभाषा तो हिंदी है हमारी।
अभी जैसे हमारे विद्यालयों में बोला गया है कि बच्चे की मातृभाषा में जो उसकी क्षेत्रीय भाषा उसमें बात प्रश्नोत्तर करें, क्योंकि जो बच्चा क्षेत्र से अपने सीख कर आता है कोई भी भाषा है तो उसमें अपनी अभिव्यक्ति अच्छे से कर सकता है।
बिल्कुल मैम।
जी जी।
तो जैसा कि अभी आपने सुना है कि हिंदी भाषा भले ही लोग कम प्रयोग करते जा रहे हैं, लेकिन हिंदी भाषा के जो महत्व वो कभी कम नहीं हो सकता है। कैमरामैन रोहन के साथ मैं करवा N27 News.
आप देख रहे हैं N27 News, पकड़ हर खबर पर।